चलो बिस्मिल्लाही बिस्मिल्लाही व अला बरकतिल्लाह।
अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे POTATO PANCAKES। सबसे पहले मैंने एक सॉस पैन में पानी गर्म होने के लिए रख दिया। उसके बाद मैंने तीन आलू लिए, जिनमें से दो का साइज़ थोड़ा बड़ा था और एक बिल्कुल छोटा सा था। आलू को छील के अच्छे से वॉश कर लेंगे। अगर आपके आलू का साइज़ ज़्यादा बड़ा है तो आपने बीच में से सिर्फ हाफ़ कट करना है, अदरवाइज़ आपने आलू को कट नहीं करना। ये PANCAKES आप एट मंथ्स प्लस बेबीज़ को दे सकते हैं। आप चाहें तो बना के वन वीक के लिए फ्रीज़ भी कर सकते हैं। मैं ये Ashas के लिए ब्रेकफास्ट के लिए बना रही थी, साथ में मैं एक फ्रूट सर्व करूँगी। वन ईयर प्लस बेबीज़ को आप एज अ स्नैक भी दे सकते हैं, ये बहुत हेल्दी ऑप्शन है। जैसे ही पानी बॉयल होना शुरू होगा हमने आलू को उसके बीच में डाल देना है और साथ ही हम टाइम नोट कर लेंगे। हमने आलू को फुल बॉयल नहीं करना, हमने इनको फिफ्टी परसेंट बॉयल करना है। मैंने तकरीबन दस से ग्यारह मिनट के लिए बॉयल किया था। फिर मैंने कांटे से चेक किया, आलू थोड़े से सॉफ्ट हुए थे लेकिन फुल बॉयल नहीं हुए थे, तो मैंने निकाल लिए। हमने आलू को ठंडा करने के लिए इनके ऊपर पानी नहीं चलाना, बल्कि इनको दस से पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि थोड़े से ठंडे हो जाएं। उसके बाद हम आलूओं को कद्दूकश करेंगे। अगर आप PANCAKES को और भी ज़्यादा हेल्दी बनाना चाहें तो आप ओट्स का पाउडर बना के भी डाल सकते हैं। मुझे आलू अभी भी गर्म लग रहे थे। बड़े पीसेस को कद्दूकश करना आसान है, इसी वजह से मैंने आपसे पहले बोला था कि आपने आलूओं को कट नहीं करना और आपने मेक श्योर करना है कि आपने आलूओं को फोर्टी से फिफ्टी परसेंट ही बॉईल करना है ताकि कद्दूकश करने में आसानी हो। आलू ऑलरेडी फिफ्टी परसेंट बॉइल्ड हैं, तो जब हम इनको फ्राई करेंगे तो ये जल्दी कुक हो जाएंगे। इसलिए अगर आपने बना के रखे हों तो आपने इनको फ्रीज़र से निकाल के डीफ्रॉस्ट करना है और उसके बाद आपने फ्राई कर लेना है। फिर मैंने एक बड़ा बोल ले लिया, उसके अंदर मैंने वन tbsp भर के मैदा ऐड किया, वन tbsp भर के cornflour ऐड कर लिया। उसके बाद मैंने half teaspoon according to taste नमक ऐड किया, थोड़ी सी काली मिर्च ऐड की सिर्फ टेस्ट देने के लिए, थोड़ा सा मैंने oregano ऐड किया। बाकी आप अपनी मर्ज़ी से कोई स्पाइसेस ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं, मैंने और कोई स्पाइसेस ऐड नहीं की। उसके बाद हम इसमें आलू ऐड करेंगे जो हमने बॉईल करके कद्दूकश करके रखे थे। मैंने इसको हाथ से ही मिक्स कर लिया था। उसके बाद बैटर को बिल्कुल कंबाइन करने के लिए मैंने इसमें एक अंडा शामिल किया। फिर मैंने इसको अच्छे से चम्मच के साथ मिक्स किया। मैदा और cornflour अभी भी मिक्स नहीं हुए थे सही से। मैंने इसमें एक चीज़ का ब्लॉक भी ऐड किया था बाद में, वो अनफॉर्चुनेटली रिकॉर्ड नहीं हुआ था। मैंने इसमें kiri चीज़ यूज़ किया था, मैं नाम नीचे मेंशन भी कर दूँगी। ये चीज़ आपको किसी भी अच्छे स्टोर से मिल जाएगी, अल्फ़तह वगैरह से। अब हमने इससे कबाब बना लेने हैं किसी भी शेप में, राउंड में या ओवल में। अगर आपने फ्रीज़ नहीं करने हैं, फ्रेश बनाने हैं, तो आप इसी तरह बैटर को स्पून में लेके पैन के ऊपर रख सकते हैं, जैसे हम PANCAKES बनाते हैं, और ऊपर से हल्का हल्का प्रेस कर सकते हैं ताकि थोड़े फ्लैट हो जाएं। मैंने तीन चार दिन के लिए बनाने थे, इस वजह से मैंने फ्रीज़ कर लिए थोड़े से। ये बैटर हाथों पे चिपकता है, इस वजह से आपने हाथों को बनाने से पहले ऑयल से ग्रीस कर लेना है, या फिर आप पानी भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने साथ पानी रखा हुआ था और मैं पानी लगा लगा के कबाब बना रही थी। इस तरह बहुत ईजीली बन जाते हैं और बैटर ज़ाया भी नहीं होता। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि कोई भी नई वीडियो आए तो आप मिस ना करें।
ऑलमोस्ट सारे PANCAKES रेडी हो गए थे। आप इनको शैलो फ्राई भी कर सकते हैं और डीप फ्राई भी कर सकते हैं। अशस के लिए मैंने कुछ भी फ्राई करना हो तो मैं देसी घी यूज़ करती हूँ या फिर सिंपल वाला ऑलिव ऑयल। अब मैंने पैन ले लिया, यहाँ पे तकरीबन तीन टीस्पून मैंने देसी घी ऐड किया इसमें। उसके बाद मैंने इसमें PANCAKES ऐड कर दिए। ये PANCAKES मैं फ्रीज़ कर लूँगी तकरीबन तीन चार दिन के ब्रेकफास्ट के लिए। आप ख़ुद भी ट्राई करके देखिएगा, इनके ऊपर इतना मज़े का एक क्रिस्प आ जाता है, बिल्कुल रेडीमेड लगते हैं। जैसे मैकडोनल्ड से Hash-browns मिलते हैं ना, ट्रस्ट मी ये बिल्कुल वैसे बनते हैं। बस आपने बॉइलिंग का ध्यान रखना है, अपने आलूओं को फिफ्टी परसेंट बॉयल करना है। इसके अलावा उनको कद्दूकश लाजमी करना है। अगर कद्दूकश करके नहीं बनाएंगे तो क्रिस्पी कभी भी नहीं बनेंगे। अशस अपने नाश्ते का वेट कर रहा था माशाल्लाह। यहाँ पे मैंने PANCAKES को डिश आउट कर लिया। मैंने ट्राई किया था, नमक मिर्च चेक करने के लिए टेस्ट किया था। सीरियसली बहुत मज़े के बने थे। इतनी हेल्दी रेसिपी है Potatoes के साथ, बिकॉज़ वो फुल ऑफ कार्ब्स होते हैं। I would suggest कि ये फ्रेंच फ्राइज़ से बहुत बेहतर है अगर आपके बच्चे खाएँ तो। यहाँ पे मैंने अशस के ब्रेकफास्ट को कंप्लीट करने के लिए दो छोटे छोटे बनानास रखे। मैंने बनानास को खोल के कट इस वजह से नहीं किया क्योंकि जब तक अशस ने Hash-browns खाने हैं बनानास ब्लैक होना शुरू हो जाएंगे, इसलिए मैंने Hash-browns खिलाने के बाद अशस को बनानास खिला दिए थे। और मैं अशस को बनाना हाथ से मैश करके खिलाती हूँ। I hope you like the video. अल्लाह हाफिज़।